तो सनी देवल के चलते अब खेसारी लाल यादो का फिल्म रिलीज होने से टल गया 25 तारीक कोन की फिल्म रिलीज होने वाली थी और नाम है संगर्स 2 इतनी बड़ी फिल्म की नाम ही काफी है कितना इसका परचार हुआ कितना इसके बारे में किसारी तारीफ करते नजा रहा है एक से बढ़कर एक बात जितना कह सकते थे सब कुछ किसारी ने किया लेकिन उस फिल्म को उसके रिलीज डेट को इसलिए टाल दिया गया है क्योंकि सामने गदर टू है अब हो कह रहा है कि इस फिल्म को जो स्पेस चाहिए जितना बड़ा तयारी नों ने किया था ये सारे लोग पीछे हट गए हैं और किसारी के फैंस जो कम से कम ये सपना सजा वाटे थे कुई उमीद पाल वाटे थे कि अब फिल्म देखने को मिल जाएगा इकडम चनवरी फरवरी से ही केसारी का बड़े आता उसका पहले से तमाम चरचाएगा कि अब आएगी संगर्डर्टू का टीजर आता है, फिर लंबा इंतियार होता है, ट्रेलर आता है, पोस्टर में तमाम दिक्कत ऐसे करके इतना सस्पेंस किसारी के तरब से बनाया जा रहा था कि जो दर्सक थे वो एकदम से उब गये थे बेचैन हो गये थे कि भाई अब तो फिल्म के रिलीज कर दो कितना इंतिजार करवाओगे दूसरी चीज हो कह रहा था कि 25 अगस्त जो डेट बताया गया था कि इस दिन फिल्म रिलीज होगा और 25 अगस्त एक दम पास है पात से साथ दिन दस दिन बचा था और किसारी एक सब्द चूं तक नहीं कर रहे थे कुछ बोल ही नहीं रहे थे इस फिल्म के बारे में अब इतन मतलब मांग रहे थे ऐसे एक तरह से कहें कि आके प्रोमोशन कर दीजिए आप निरहुआ से रितियस पांडे जिन से दुस्मनी है उन सब लोगों से एक तरह से हाथ फैला कर मांग रहे थे कि आप आईए और मेरे फिल्म का प्रोमोशन कीजिए उस फिल्म के बारे में अगर रिस्क नहीं ले सकते हैं अब प्रॉब्लम क्या है क्यूं रिस्क है और डर क्या है तो खेसारी के जो लोग है और फिल्म के मेकर्स वो सोच रहे थे कि इस फिल्म को अलग-अलग जगहों पर रिलीज की जाएगे, मतलब बिहार से बाहर भी जहां पर भोजपूरी दर्सक हैं, जैसे गुजरात हुआ, पंजाब में बहुत सारे लोग रहते हैं, मुंबई जैसे इलाके, इन सब शेत्रों में काम करने वाले जो बिहारी होते हैं, जो प्रवासी मजदूर हैं ये सब रहते हैं, तो वहाँ पर भोजपूरी बासी छेत्र हैं, जैसे चत्ति सगड़ में पौन सिंग सो करने जाते हैं, मुद्य परदेश के इलाकों में हैं बिहारी, तो इन शेत्रों में भोजपूरी फिल्म को रिलीज किया जाएगा, संगर स्टू को रिलीज किया लेकिन गदर टू आती है, और इतना जादा भाई लहर चलता है, इसका कि अभी देखिए एकदम रिकॉर्ड पर रिकॉर्ड बना रहा है, रोज रोज इसका कमाई बढ़ते ही जा रहा है, तीन सो कड़ोर पार कर गई कमाई के मामले में, उल्टा पटना से एक ऐसा सूचना आया कि गदर टू का टिकेट नहीं मिला, रिजेंट हॉल की बात है, जो गाने मैदान के सामने है, तो इससे गुस्सा आओकर एक युवक दो बम जाकर फिक दिया, सिनेमा घर के जो गाड है उनके उपर, क्योंकि उसको ये सिकायत थी कि ये लोग टिकट ब्लैक में बेच र कि ये लहर जब समाप्त हो जाएगा, तब हम लोग अपना फिल्म रिलीज करेंगे, तब जाके हमारी फिल्म चलेगी, जो कमाई है वो हो पाएगी, क्योंकि अभी रिलीज करेंगे, सब लोग गदर टू देखने जाएगे, कोई संगर्स टू देखने नहीं जाएगा, और खिसारी को अपना फिल्म वापस करने पे मजबूर कर दिया है, 25 अगस्त को फिल्म रिलीज नहीं हो रही है, अब आगे कब रिलीज होगी, इसके बारे में जब टीम के लोग बताएंगे, फिल्म के मेकर्स जब बताएंगे, तब ही कुछ बता चल जाएगा, बाकि आप लो किसिलो नहीं हो गवारे में जब के सेल्एंगे JAMRI Erोग जब आप इसकू nationalणा फिल्म वारे में एक्वारा को भीज़ में खाया है, तब बताएंगे आब कार टीम कारे में अब औक है। कर दो को, सत्कों रपा नची कर दो कि आप एंगा कि एंगा कि एंगा कि आ